पाम की घरेलू खेती को मिल रहे प्रोत्साहन से पाम oil के आयात में 30 फीसद तक की कटौती हो सकती है। दरअसल सरकार ने पाम खेती को बढ़ाने के लिए नेशनल oil मिशन की शुरुआत की है, जिसके लिए 11,000 करोड़ रुपए का बजटीय प्रावधान किया गया है। इसमें केंद्र की हिस्सेदारी 8,844 करोड़ रुपए होगी। मिशन की सफलता से वर्ष 2030 तक 28 लाख टन अतिरिक्त पाम oil का वार्षिक घरेलू उत्पादन होने का अनुमान लगाया गया है। कृषि मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक फिलहाल साढ़े तीन लाख टन हेक्टेयर रकबे में पाम के बागान हैं, जबकि नेशनल oil मिशन के तहत वर्ष 2025-26 तक अतिरिक्त साढ़े छह लाख हेक्टेयर में पाम की खेती का रकबा बढ़ाया जाना है। मिशन की शुरुआत पिछले वर्ष से हुई थी। वहीं आपको बता दें कि भारत खाद्य तेलों की सालाना अपनी कुल खपत का छप्पन फीसद से अधिक आयात करता है। आयातित कुल खाद्य तेलों में अकेले पाम oil की हिस्सेदारी 80 लाख टन होती है, जबकि पाम oil का घरेलू उत्पादन मात्र 5 लाख टन ही होता है। नेशनल oil मिशन से जुड़े लोगों का कहना है कि वर्ष 2030 तक हमारा घरेलू उत्पादन बढ़ेगा, जिससे 25 से 30 फीसदी तक पाम oil का आयात घट जाएगा। मिशन के तहत अगले दो तीन वर्षों के दौरान पूर्वी तटीय राज्य आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, असम, त्रिपुरा और मिजोरम में पाम की खेती का रकबा बढ़ जाएगा। इन राज्यों में पाम के जो पौधे लगाए जा रहे हैं उन्हें फल देने में चार से पाँच वर्ष लग सकते हैं। वहीं खाद्य तेल का घरेलू उत्पादन कुल जरूरत का 44 प्रतिशत हो रहा है। कुल घरेलू उत्पादन में सर्वाधिक 40 प्रतिशत sarson, 24 प्रतिशत सोयाबीन और 7 प्रतिशत मूंगफली की हिस्सेदारी है। मिशन के इस अभियान में निजी क्षेत्र की प्रमुख कंपनियाँ गोदरेज एग्रोवेट, पतंजलि फूड्स और three F oil palm Agrotech industries प्रमुख भूमिका निभा रही हैं। मिशन में सालाना 11,000 हेक्टेयर में पाम oil के पौधे लगाए जा रहे हैं। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, असम, तमिलनाडु और ओडिशा में गोदरेज एग्रोवेट सक्रिय है, जबकि त्रिपुरा राज्य सरकार ने मिशन के तहत ही पतंजलि फूड से पाम खेती के लिए समझौता किया है। Bureau report, market times TV.